वास्व गाइज वेलकम बेक टो टेक्स्टोना चैनल एड हेर इस न्यूव वीडियो आन दी बेस्ट रिमोट टेक्स्टॉप अप्स फॉर एंड्रोई 2019 जिसकी हैप से अपना पूरा पीसी एकसेस और कंट्रोल कर सकते हो अपने फोन से ही और इस वीडियो में मैंने पूरा इ इसलिए यूज करते हैं ताकि जब हम कहीं भी बाहर होते हैं और हमें अपना पीसी एकसेस करना है तो हम अपने फोन से ही रिमोट लिए अपना पीसी एकसेस और कंट्रोल कर सकते हैं बहुत इजी ली सो जो फॉर्स टाइप हमने आज के लिए इसमें एड करा है वह है एनी जो कि एक रिमोट डेकस्टॉब टूल है जिसकी हैप से आप अपने पीसी को कंट्रोल कर सकते हो फोन से ही आपकी कंप्यूटर की पूरी डेकस्टॉब स्क्रीन आपको अपने फोन में दिखेगी और इससे सेटप करने के लिए सबसे पहले एनी डेकस अप इंस्टॉल करना क Será कूब अपने अप्सेटियल और अपने पीस्टॉब कर लिए और इनी डेकस्टॉट सेटेथ पैसले ने येचल करो करके सेटॉट कर सकते हैं और इनी डैकसा मृट एप्ले करिसटॉब में बलकुल फ्री है इस app से भी आप अपना पूरा PC access और control कर सकते कहीं से भी और अगर आपके phone और PC दोनों में high speed internet है तो आपको जर्रा भी lag देखने को नहीं मिलेगा इसे setup करने के लिए PC में Chrome remote desktop extension इंस्टॉल करना है जिसकी download link description में दे दूँगा पिन email id सबसेट करने के बाद वही email id और पिन phone की Chrome remote desktop app में डालना है and that's it आपको phone connect हो जाएगा PC से next app है Microsoft remote desktop beta और ये app भी एक stable remote access tool है जिसे आप अपने PC को access कर सकते हो phone से ही काफी fast secure और एक बड़ी experience देता है हमें और वैसे मेरे पास एक idea है अगर आपको पूरा full experience चाहिए PC का अपने phone पे ही तो आप USB OTG का use करके अपने phone में keyboard और mouse connect कर दो और कोई भी remote desktop tool use कर लो and that's it वीडियो editing से लेके सब कुछ कर सकते हो phone से ही आप बिलकुल PC जैसा experience मिल जाएगा mouse और keyboard phone में लगाने के बाद और हां Microsoft remote desktop को setup करने के लिए पहले ये app install कर लो और उसके बाद PC में Microsoft remote desktop assistance software install करो और जो उसमें IP address और PC name दिया होगा उसे आप में डाल दो और password जो आपके PC का होगा वही इसमें डालना पड़ेगा and that's it Last but not least VNC Viewer और VNC Viewer भी एक powerful remote desktop tool है और ये app भी play store में बिलकुल free है इस app से भी आप instantly अपना PC access कर सकते है remotely काफी बढ़िया high speed streaming connection बना देता है PC से ये और इसे भी setup करने के लिए phone में VNC Viewer app install करना है कि वही password set कर देना और login कर लेना phone से that's it Okay guys that's it for today I hope you enjoy our video and if you like our video so please smash the like button and please subscribe our YouTube channel for more awesome content Thanks for watching have a nice day